मेरा नाम रविशंकर है। मैं आज भारत में पाई जाने वाली अलग अलग प्रकार की मिट्टियों के बारे में बात करने जा रहा हूँ। भारत में भारतीय कृषि अनुसंधान के अंतर्गत आठ प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। मिट्टी के अध्ययन को हम विज्ञान में पेडोलॉजी के नाम से जानते हैं। आठ प्रकार की मिट्टियाँ हैं, जलोढ़ मिट्टी, जिसको हम एलुवियल सॉइल भी कहते हैं, काली मिट्टी, जिसको हम ब्लैक सॉइल भी कहते हैं, लाल मिट्टी, रेड सॉइल, लेटराइट मिट्टी, वन एवं पर्वतीय मिट्टी, शुष्क एवं मरुस्थलीय मिट्टी, लवणीय एवं क्षारीय मिट्टी, पीट एवं दलदल युक्त मिट्टी। सो इस प्रकार से आठ प्रकार की मिट्टियाँ भारतीय कृषि अनुसंधान के अनुसार भारत में पाई जाती है। अब हम एक एक करके इनके बारे में बात करते हैं। हम बेसिकली जो चार इंपॉर्टेंट है उसके बारे में बात करेंगे। जलोढ़ मिट्टी, ये इनका निर्माण हिमालय एवं प्रायद्वीपीय नदियों के द्वारा मतलब निक्षेप द्वारा हुआ है। इनका रंग हल्के धूसर से भस्मी धूसर के बीच और गठन रेतीले से दोमट के बीच पाया जाता है। इनमें पोटैश और चूना की प्रचुरता पाई जाती है। इनमें फास्फोरस, नाइट्रोजन एवं ह्यूमस की कमी पाई जाती है, परंतु ये बहुत उपजाऊ होती है क्योंकि नदियों, नदियाँ कई प्रकार के शैल चूर्ण बहाकर ले आती हैं, जिनमें बहुत से रासायनिक तत्व मिले होते हैं। प्राप्ति स्थान भारत के 40 प्रतिशत भूभाग पर पश्चिम से सतलज नदी से लेकर पूरब में ब्रह्मपुत्र नदी घाटी तक विस्तृत है। इसके अतिरिक्त प्रायद्वीपीय नदी घाटियों में तथा केरल के तट के सहारे भी ये जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। ये देखिए, ये जलोढ़ मिट्टी है। अब दूसरी मिट्टी है आपकी काली मिट्टी। इसका निर्माण मुख्यतः दक्कन के लावा के अपक्षय द्वारा हुआ है। इसका रंग काला गहरा होता है। इसमें मुख्यतः लोहा, चूना, कैल्शियम, पोटैश, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम की प्रचुरता पाई जाती है। इनमें नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा जैव पदार्थों की कमी रहती है। ये मृदा गहरी और अपारगम्य होती है। ये गीली होने पर फूल जाती है। ये नमी के धीमे अवशोषक तथा धीमे क्षय कारक होते हैं। इसके कुछ अन्य नाम भी हैं, जैसे रेंगुर, काली कपास मिट्टी, ट्रॉपिकल ब्लैक अर्थ तथा ट्रॉपिकल चेरनोजम। प्राप्ति स्थान क्या है इसका? लगभग पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में पाई जाती है। महाराष्ट्र, पश्चिमी मध्य प्रदेश, गुजरात, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, राजस्थान, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश। कुछ फसलें हैं जो काली मिट्टी में उगाई जाती हैं, जैसे अरहर, गेहूँ, ज्वार, अलसी, सरसों, तंबाकू, मूंगफली, कपास। जैसे कि देखिए काली मिट्टी है, वो काफ़ी काले इसलिए इसमें हम कपास की खेती अच्छी खासी होती है इसमें। और फिर तीसरी मिट्टी है जो हम बात कर रहे हैं वो है लाल और पीली मिट्टी। दक्कन के पूर्वी तथा दक्षिणी भाग में कम वर्षा वाले स्थान में जहाँ रवेदार आग्नेय चट्टानें पाई जाती है, वहाँ ये मिट्टी ज़्यादा पाई जाती है। इसका निर्माण वहाँ हुआ।
इन रंग लौह ऑक्साइड के कारण होता है, परंतु नीचे जाने पर ये पीले रंग में बदल जाता है। इनमें लोहा हो गया, एल्यूमिनियम, चूना अधिक तथा फास्फोरस, नाइट्रोजन, ह्यूमस की कमी पाई जाती है, बट लोहे का ये अधिक मात्रा में होता है, ठीक है। तो लोहा, एल्यूमिनियम तथा चूना अधिक मात्रा में होता है, लेकिन फास्फोरस, नाइट्रोजन और ह्यूमस की इसमें कमी पाई जाती है। प्राप्ति स्थान ये देश के लगभग छः लाख वर्ग किलोमीटर में पाई जाती है। तमिलनाडु, कर्नाटक, दक्षिण महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, छोटा नागपुर प्लेट्यू, झारखंड में पाई जाती है। ऊपरी भागों में बाजरे तथा निचली घाटियों और मैदानों में फसलें जो होती हैं, जहाँ उनकी परत सॉरी फसलें ऊपरी भागों में बाजरा तथा निचली घाटियों मैदानों में जहाँ इनकी परत मोटी होती है, वहाँ कपास, गेहूँ तथा तंबाकू, मूंगफली इत्यादि उगाई जाती हैं। महीन कर्णों वाली लाल मिट्टी उपजाऊ तथा मोटे कर्णों वाली उपजाऊ नहीं होती है। तो ये लाल और पीली मिट्टी की बात की गई है। ये देखिए बाहर लाल मिट्टी है, जो कि लाल रंग क्यों होता है ये? इसका लाल रंग लौह ऑक्साइड के कारण होता है। तो कि हम नीचे जाते हैं तो इसका रंग पीला हो जाता है। तो ये पीली मिट्टी है और ये आपकी ये आगे लाल मिट्टी दर्शाई गई है। चौथी मिट्टी है आपकी लेटराइट मिट्टी। ये निर्माण ये उच्च वर्षा तथा क्रमिक आर्द्र और शुष्क वाले क्षेत्रों में विकसित होती है। ये मृदाएँ उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में अधिक वर्षा के कारण हुए तीव्र निक्षालन का परिणाम है। वर्षा के साथ चूना और सिलिका तो निक्षालित हो जाता है, लेकिन लौह ऑक्साइड और एल्यूमिनियम के यौगिक से भरपूर मृदा शेष रह जाती है। प्रकृति लौह ऑक्साइड होने के कारण इनका रंग भी लाल होता है। इनकी स्वरूप ईंट की भांति होता है और यह भीगने पर कोमल तथा सूखने पर ढीले डार हो जाता है। तो हमने ये चार टाइप की मेन मिट्टियों की बात की, जैसे कि लेटराइट मिट्टी, लाल पीली मिट्टी, काली मिट्टी और ये जलोढ़ मिट्टी। तो भारत में मुख्यतः आठ प्रकार की मिट्टी पाई जाती हैं। इन ये चार मुख्यतः जिनके बारे में हमने आ, बात की है। इसके हमें एक बहुत बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमें जो मृदा अपरदन होता है, इसका इससे हमें बचाव करना चाहिए, जिसके लिए हम कुछ वृक्षारोपण अधिक कर सकते हैं। वृक्षारोपण अधिक करने से क्या होता है, जो जितने ज़्यादा पेड़ होते हैं उतनी उतनी मिट्टी का जो कटाव है वो बच जाता है, क्योंकि जो मिट्टी होती है वो जड़ों में जकड़ी रहती है, जिससे मिट्टी का कटाव कम रहता है। और फसल चक्र एक विधि होती है जिसके द्वारा मृदा अपरदन को कम किया जाता है। फसल चक्र होती है जो एक हम फसल बोते हैं, काटते हैं, बोते हैं, काटते हैं, जैसे जो भूमि होती है वो खाली नहीं रहती है, भूमि पे कुछ ना कुछ उगता रहता है, जिसके कारण से आता होता है कि जो मिट्टी होती है वो जकड़ी रहती है और मिट्टी का कटाव नहीं होता है। सो यही सो हमें इस पे ध्यान देना चाहिए और कोई भी के अलग अलग विधि का इस्तेमाल करते हुए मृदा अपरदन को रोकना चाहिए, क्योंकि मिट्टी अलग अलग तरीके की फ़सल उगाने के लिए बहुत ही आवश्यक होती है, क्योंकि मिट्टी में ही बहुत से न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, बहुत से ऑर्गेनिज़म्स होते हैं जो फ़सल को उगाने के लिए अति आवश्यक होते हैं, और बहुत से जीव, बहुत से ऑर्गेनिज़म्स भी मिट्टी में पाए जाते हैं, इसलिए उनके संरक्षण के लिए भी मिट्टी का कटाव या मृदा अपरदन पे हमें रोकथाम करनी चाहिए, ताकि वो जीव भी जीवित रह सकें और और पेड़ भी फ़सल भी आराम से उगाई जा सके। ठीक है, इसी के साथ मैं अपना टॉपिक को अंत करता हूँ। धन्यवाद।